बोर्ड के एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाने के लिए ज़रूरी है कि आपको पता होना चाहिए अपने सिलेबस के बारे में और साथ साथ ये भी पता होना चाहिए कि कौन से टॉपिक्स आपको करने हैं, कौन से नहीं करने हैं। अगर हम बात करें क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस की, economics की, तो इसमें इस बार काफ़ी कुछ चेंज किया गया है। कई सारे ऐसे टॉपिक्स हैं और चैप्टर्स हैं जिनको डिलीट कर दिया गया है और कुछ नए टॉपिक्स भी इंट्रोड्यूस किए गए हैं। तो कंप्लीट एनालिसिस जानने के लिए इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखिए और इसके अलावा सिलेबस का पीडीएफ या फिर economics के बारे में ज़्यादा डिटेल में जानने के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.commercesuper.com पर, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, आपका जो economics का पेपर है, फाइनल पेपर, वो 80 मार्क्स का आएगा और इसके लिए आपकी दो बुक्स हैं। पहली बुक है आपकी मैक्रो economics की और दूसरी बुक है आपकी इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की। दोनों ही बुक्स आपकी 40-40 मार्क्स की हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट बुक के बारे में, मैक्रो economics के बारे में। इसमें आपके पांच यूनिट्स हैं। फर्स्ट यूनिट जिसका नाम है national income and related aggregates, ये आपका इस बार 10 नंबर का है। पहले ये 12 नंबर का आता था, तो 2 नंबर इसमें कम कर दिए गए हैं। मनी एंड बैंकिंग, ये 6 नंबर का पहले भी था और अभी भी 6 नंबर का है। Determination of income and employment, ये था पहले 10 नंबर का और अब हो गया है 12 नंबर का। उसके बाद government budget and the economy 6 number का था और बैलेंस ऑफ पेमेंट भी पहले 6 नंबर का था और अभी भी 6 नंबर का है। फिर बात करें हम इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की, तो जो डेवलपमेंट एक्सपीरियंसेस हैं और न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हैं, ये 12 नंबर के पहले भी थे और अभी भी हैं। Current challenges facing Indian economy, पहले ये 22 नंबर का आता था और अब हो गया है ये 20 नंबर का। क्यों हो गया है? क्योंकि इसमें से 2 चैप्टर्स डिलीट कर दिए गए हैं, वो मैं आगे बताऊंगी। फिर नेशनल एक्सपीरियंस ऑफ इंडिया, और ये है पहले था 6 नंबर का, जो कि अब हो गया है 8 नंबर का, तो इसमें आपको ज़्यादा ध्यान रखना है। तो अब एक एक करके टॉपिक्स देख लेते हैं क्या क्या है। तो first chapter national income and related aggregates, इसमें आप इंडिया की National_Income फाइंड आउट करना सीखोगे। तो सबसे पहले बेसिक मैक्रो economics क्या होता है, इसके कंसेप्ट्स क्या होते हैं, जैसे कंजम्पशन गुड्स, कैपिटल गुड्स क्या होते हैं, final goods and intermediate goods क्या होते हैं, स्टॉक एंड फ्लोज का क्या मतलब होता है, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट एंड डेप्रिसिएशन का क्या मतलब होता है। ये सब आपको काम आएंगे जब आप National_Income फाइंड आउट करोगे। फिर सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम क्या होता है, इसमें आपको सिर्फ 2 सेक्टर मॉडल ही करना है, इसके अलावा 3 sector model and 4 sector models भी होते हैं, वो आपको नहीं करने हैं। फिर National_Income को फाइंड आउट करना सीखोगे, इसमें 3 मेथड से आप फाइंड आउट करोगे। पहला है वैल्यू एडेड मेथड या फिर प्रोडक्ट मेथड, दूसरा है एक्सपेंडिचर मेथड और थर्ड है income method. National_Income find out करने के बाद फिर आप इसके अलग अलग टाइप्स पढ़ोगे, जैसे GNP, net national product, NNP, gross domestic product, GDP, net domestic product, NDP, मार्केट प्राइस पर, फैक्टर कॉस्ट पर, रियल एंड नॉमिनल जीडीपी, ये सब वगैरह। फिर जीडीपी एंड वेलफेयर। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर आ जाएगा मनी एंड बैंकिंग। इसमें पैसा और बैंक के अलग अलग कार्य, ये सब आप सीखोगे। तो फर्स्ट मनी क्या होती है, इसके क्या मतलब है, इसके क्या कार्य है, मनी की सप्लाई यानी पैसे की जो पूर्ति है वो कैसे होती है, कौन कौन करता है, पब्लिक के पास जो पैसा होता है वो क्या होता है, उसका क्या मतलब होता है, नेट डिमांड डिपॉजिट्स क्या होती हैं, फिर जो कमर्शियल बैंकिंग है वो किस तरीके से मनी की सप्लाई को बढ़ाते हैं। उसके बाद फिर सेंट्रल बैंक जो कि इंडिया का है आरबीआई, इसके आप फंक्शंस पढ़ोगे, इसके क्या क्या कार्य हैं और क्या इंपॉर्टेंस है। ये क्रेडिट को कंट्रोल करता है अलग अलग टूल्स से, वो टूल्स क्या होते हैं वो भी पढ़ोगे, जैसे कि bank rate, CRR, SLR, repo rate, reverse repo rate, open market operation and margin requirement. फिर आता है next chapter determination of income and employment. Class eleventh में आपने डिमांड एंड सप्लाई के बारे में पढ़ा होगा स्मॉल लेवल पर, यहाँ पर आप पूरी इंडिया के लेवल पर पढ़ोगे जिसको हम बोलते हैं एग्रीगेट डिमांड, तो वो क्या होती है, उसके क्या कंपोनेंट्स होते हैं। फिर प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम क्या होता है एंड प्रोपेंसिटी टू सेव क्या होता है, एवरेज एंड मार्जिनल, ये पढ़ोगे। और इसके कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी बनते हैं फॉर्मुलाज के बेसिस पर, वो भी आप करोगे। फिर शॉर्ट रन इक्विलिब्रियम आउटपुट क्या होता है, investment multiplier and its mechanism वो क्या होता है, meaning of full employment and involuntary unemployment, ये सब क्या होता है। फिर आ जाता है आपका प्रॉब्लम्स ऑफ एक्सेस डिमांड्स। अगर देश में मांग ज्यादा हो जाए तो क्या होता है, मांग कम हो तो क्या होता है, यानी महंगाई और मंदी इन सबसे रिलेटेड होती है, तो वो आप यहाँ पर सीखोगे। फिर आ जाता है कि इनको कैसे करेक्ट किया जाता है, गवर्नमेंट क्या क्या वो स्टेप्स है जो लेती है, मांग अधिक हो तो उसको कैसे कम करती है, मांग कम हो जाए तो उसको कैसे बढ़ाती है, तो वो क्या क्या खर्चे करती है, टैक्सेस को कैसे अप्लाई करती है और मनी का किस तरीके से वो कंट्रोल करती है उसके सप्लाई से रिलेटेड, ये आप सीखोगे। फिर आ जाता है government budget and the economy. Newspaper में आपने बहुत कुछ सुना होगा सरकारी बजट के बारे में, तो अब यहाँ पर आप इसका मतलब समझोगे, इसके क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, ये क्यों किया जाता है और इसके क्या क्या कंपोनेंट्स हैं, इसके क्या क्या पार्ट्स हैं, वो आप सीखोगे। फिर बजट का मतलब क्या होता है, एक statement of receipts and expenditure, खर्चों और आय की का स्टेटमेंट होता है फ्यूचर से रिलेटेड। तो आय क्या क्या होती है, रेवेन्यू रिसीट्स क्या होती हैं, कैपिटल रिसीट्स क्या होती हैं। अब कॉमर्स स्टूडेंट्स को इनके बारे में पता होगा, लेकिन जो आर्ट स्टूडेंट्स हैं उनको इनके बारे में नहीं पता होगा, तो उनके लिए एक नया टॉपिक है। फिर जो खर्चे हैं वो कितने तरीके के होते हैं, जैसे रिसीट्स होती हैं यानी प्राप्तियां होती हैं आयगत और पूंजीगत, वैसे ही खर्चे भी आपके क्या होते हैं, आयगत और पूंजीगत। फिर बैलेंस्ड क्या होता है, budget surplus and budget deficit क्या होता है, और जो सरकार है वो क्या क्या टूल्स लेती है गवर्नमेंट डिफिसिट को मेजर करने के लिए। फिर आ जाता है आप बैलेंस ऑफ पेमेंट, यहाँ पर आप पढ़ोगे बैलेंस ऑफ पेमेंट का मतलब है इसके कंपोनेंट्स, सरप्लस, जैसे बजट में सरप्लस एंड डिफिसिट था ऐसे ही बैलेंस ऑफ पेमेंट का भी सरप्लस एंड डिफिसिट होगा। फिर आ जाता है फॉरेन एक्सचेंज रेट, उसका मतलब क्या होता है, फ्लेक्सिबल रेट क्या होता है एंड मैनेज्ड फ्लोटिंग रेट क्या होता है।
यहाँ पर एक बात मैं और कहना चाहती हूँ कि ट्वेल्थ क्लास की जो economics है वो इतनी अच्छी है कि आप इसको पढ़ लोगे तो अब तक जो न्यूज़पेपर का जो बिजनेस वाला पोर्शन होता था, जिसको पढ़ने में शायद आपको प्रॉब्लम होती होगी क्योंकि बहुत सारे टर्म्स आपको नहीं समझ में आते होंगे, लेकिन अब आपको एक एक टर्म का मीनिंग अच्छे से समझ में आ जाएगा। आपको पता चल जाएगा कि जो इंटरनेशनली जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं वो क्या हो रही हैं, जो चाइना और जो अमेरिका के बीच जो लड़ाई झगड़े होते रहे थे हैं व्यापार को लेकर, वो क्यों हो रहे हैं, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा क्योंकि अब आपके economics में वो सारे टॉपिक्स इंक्लूडेड हैं। फिर एक्सचेंज रेट किस तरीके से फिक्स होता है, फ्री मार्केट क्या होती है, मेरिट्स एंड डीमेरिट्स क्या होते हैं, फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट क्या होता है, फिर managed floating exchange rate system क्या होता है, वो आप यहाँ पर सीखोगे। फर्स्ट बुक आपकी यहीं कंप्लीट हो जाती है। फिर आ जाती है आपकी second book Indian economic development, और इसमें ना तो कोई ग्राफ है ना ही कोई न्यूमेरिकल क्वेश्चंस है, कंप्लीटली थ्योरी की ये बुक है। पहले ये इलेवेंथ क्लास में होती थी लेकिन अब ये ट्वेल्थ क्लास में आपको पढ़नी पड़ेगी। इस बुक की फर्स्ट यूनिट में आपके तीन चार चैप्टर्स बनेंगे जिसमें आप सीखोगे कि जो इंडिया के डेवलपमेंट है economics रिलेटेड वो आज़ादी से लेकर 1990 तक कैसा रहा है, जो कि बहुत अच्छा नहीं रहा क्योंकि सरकार का कंट्रोल इसमें बहुत ज़्यादा था। फिर हमारे देश में आर्थिक मंदी आई, हमारे जो फॉरेन करेंसी है वो बहुत कम हो गई। तो 1991 में एक न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाया गया डॉक्टर मनमोहन सिंह के थ्रू, क्योंकि उस समय वो हमारे वित्त मंत्री थे और उसको बोला जाता है एलपीजी। तो ये आप यहाँ पर पढ़ोगे और आज़ादी से लेकर 1990 तक क्या स्टेप्स सरकार ने उठाए वो आप इसमें पढ़ोगे। फिर आ जाता है आपका current challenges facing Indian economy. अब इंडियन इकोनॉमी क्या क्या चैलेंजेस फेस कर रही है, तो इसमें पहला है ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन की किसी भी देश को आगे बढ़ाने के लिए उसके लोगों का शिक्षित होना, स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है। तो ये सब आप इसमें पढ़ोगे, क्या रोल होता है ग्रोथ का एजुकेशन सेक्टर इन इंडिया। फिर आ जाता है रूरल डेवलपमेंट की गाँव का विकास किस तरीके से हो रहा है, वहाँ पर क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, उनके सोल्यूशन क्या कर सकते हैं। और ये जो टॉपिक्स हैं इनको सही से कवर कर लीजिएगा क्योंकि अगर बुक में एक्स्ट्रा दिए हों तो आप उसमें मेहनत करना बेकार है। तो आप लाइन कर लीजिएगा कि क्या आपको करना है क्या नहीं करना है। तो क्रेडिट एंड मार्केटिंग ये सब आप इसमें पढ़ोगे, रोल ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटीज पढ़ोगे, एग्रीकल्चरल डाइवर्सिफिकेशन पढ़ोगे, alternative farming and organic farming. इसके बाद एक चैप्टर और आता था आपका पॉवर्टी यानी गरीबी, ये पहले था लेकिन इस चैप्टर को अब हटा दिया गया है। उसके बाद सीधे आ जाता है आपका एम्प्लॉयमेंट यानी रोजगार। तो रोजगार क्या होता है, बेरोजगार क्या होते हैं, किस तरीके के रोजगार बेरोजगार होते हैं, पॉलिसीज क्या आती है, ये सब आप पढ़ोगे। इसके बाद एक चैप्टर और आता था जिसको हम बोलते थे इंफ्रास्ट्रक्चर, तो वो भी आपका इस बुक में से हटा दिया गया है। तो दो चैप्टर्स इसमें से कंप्लीटली हट गए हैं, एक तो पॉवर्टी, दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर। फिर आ जाता है सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट, इसका मीनिंग क्या है, इसके इफेक्ट्स क्या होते हैं, रिसोर्सेज क्या हैं इन्वायरमेंट के, और ग्लोबल वार्मिंग क्या होती है, ये आप पढ़ोगे। फिर फाइनल आप कंपेयर करोगे इंडिया की इकोनॉमी को चाइना और पाकिस्तान के साथ कि ग्रोथ कैसी रही, पॉपुलेशन कैसी है, सेक्टरल डेवलपमेंट कैसा है, और दूसरे जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स हैं उनके साथ आप इसको कंपेयर करोगे इंडिया की इकोनॉमी को।
तो इसी के साथ ही जो आपका सिलेबस है इकोनॉमी का वो ख़त्म हो गया है। यहाँ पर एक जो टॉपिक था वो न्यू था, वो था बैलेंस ऑफ पेमेंट में। जो सरप्लस वाला टॉपिक है ये एकदम न्यू टॉपिक है जो पहले नहीं था, लेकिन आपको अब करना है। तो दो चैप्टर आपके रिलेटेड हैं, एक टॉपिक आपका इसमें न्यू है। तो इसी के साथ ये वीडियो खत्म होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। और economics की क्लासेस भी जल्दी स्टार्ट होने वाली हैं, तो बोर्ड में अच्छे मार्क्स लाने के लिए, अच्छी पढ़ाई करने के लिए हमारे चैनल super commerce को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही दबाइए बेल आइकन, जिससे कि हमारे आने वाले सभी न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिले सबसे पहले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.